Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सभी के लगातार कमेंट आ रहे थे कि sir ji BA fifth semester के क्लासेस प्रारंभ करवा दीजिए, तो मैंने कहा बिल्कुल क्लासेस आपकी प्रारंभ होंगी, ठीक है। सितंबर माह से क्लासेस आपकी विधिवत तरीके से प्रारंभ होने वाली हैं। आपको बता दूं कि आज का जो वीडियो है ये 5th semester का ही है। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग मॉडल पेपर के बारे में चर्चा करेंगे और यह मॉडल पेपर जो होगा 2024 की परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो अगर आप ba 5th semester में पहुंच चुके हैं, फोर्थ सेमेस्टर की आप परीक्षा दे चुके हैं, 5th semester में पहुंच चुके हैं, तो आपके लिए यह लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे लगभग 100 से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा कि कुछ विश्वविद्यालय ऐसे हैं जिनकी परीक्षाएं ऑब्जेक्टिव होती हैं और सबसे पहले परीक्षाएं वही विश्वविद्यालय कंडक्ट करवाते हैं, मतलब कि परीक्षाएं संपन्न करवाते हैं। तो ऐसी स्थिति में ऑब्जेक्टिव वालों को एक प्रकार से मौका नहीं मिल पाता तैयारी करने के लिए। तो मैंने सोचा कि सबसे पहले मैं objective model paper ही दे देता हूं ताकि आप लोग objective model paper पढ़ें तब तक, और बाकी likhit model paper आपका आएगा और उससे इसके ये तो आता रहेगा मॉडल पेपर, लेकिन इसी बीच में आपकी क्लासेस जो होंगी sociology की, जो जियोग्राफी की, पॉलिटिकल साइंस की, होम साइंस की, इकोनॉमिक्स की, हिंदी की, इन सभी की क्लासेस जो होंगी आपको उस चैप्टर वाइज भी मिलती रहेंगी। तो आप हमारे चैनल पर जो प्लेलिस्ट वाला कॉलम होता है उसी प्लेलिस्ट में वीडियो में एक प्रकार से लगाता रहता हूँ कि भाई पहले वीडियो कौन आई, फिर उसके अंदर चैप्टर 2 कौन आया, 3, या इस प्रकार से जो मॉडल पेपर होते हैं वो लगे होते हैं। तो आप लोगों को एक प्रकार चैप्टर वाइज वीडियो भी मिलेगी। तो 2024 की परीक्षाओं की तैयारी के लिए मैंने सोचा अभी से क्यों ना हम फोकस करें, अ, 5th semester पर, ताकि बच्चे जो है एक प्रकार से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं पेपर के समय में, तो पैनिक ना लें और अभी से तैयारी प्रारंभ कर दें। तो मैं यही कहूँगा कि अपने सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और सबसे पहला मॉडल पूरे यूट्यूब पर ही नहीं, मतलब एक प्रकार सबसे पहली बार मैं आपको मॉडल पेपर समझा रहा हूँ इसका पूरा का पूरा जो 5th semester का है, ठीक है। तो 5th semester के Paper-1 के बारे में आज की वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे। Paper-1 का आपके क्या नाम है, क्लासिकल सोशोलॉजिकल थॉट जिसको आप कहते हैं, संस्थापित समाजशास्त्रीय चिंतन भी कहा जाता है हिंदी में। तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करने का प्रयास करेंगे। Paper-1 का सिलेबस हम, अ, ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो आप लोगों ने Paper-1 का सिलेबस देखा होगा। तो उसी सिलेबस से बनने वाले 100 ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में समझेंगे। अच्छा, इसमें एक प्रकार से मैं ऐसे बताऊंगा कि आपको ये नहीं लगेगा कि इससे पहले हमने इसको पढ़ा नहीं है, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा कि हमने अभी क्लास नहीं ली और मॉडल पेपर पे आ गए तो मुझको समझ में नहीं आएगा। बिल्कुल समझ में आएगा, आप चाहे क्लास पढ़े हो कोई और चाहे क्लास ना पढ़े हो, क्योंकि इसमें आपको पढ़ना क्या क्या है, आपको मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा था। तमाम सारे समाजशास्त्रियों के बारे में पढ़ना पड़ेगा, जैसे इसमें आपको, आ, आर के मर्टन के बारे में पढ़ना पड़ेगा, यानी रॉबर्ट के मर्टन, टालकट पार्सन्स, आ, हर्बर्ट मीड के बारे में, मैक्स वेबर के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा कार्ल मार्क्स के बारे में पढ़ना पड़ेगा, विल्फ्रेडो पेरेटो के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा अगस्त कॉम्ट के बारे में, हर्बर्ट स्पेंसर के बारे में, इमाइल दुर्खिम के बारे में, तो इतने आपके समाजशास्त्री शामिल हैं आपके पाठ्यक्रम में। इसके अलावा फ्रांस की क्रांति, औद्योगिक क्रांति और समाजशास्त्र का उद्भव कैसे हुआ, और सबसे पहले चैप्टर में हम लोग समाजशास्त्र के उद्भव के जो बौद्धिक स्रोत हैं, जैसे यूरोप में ज्ञानोदय जो होता है, यूरोप के इतिहास के जो दर्शन है खास करके उसको जानने का प्रयास करेंगे, राजनीतिक दर्शन, सामाजिक और राजनीतिक सुधार आंदोलन जो चलाए गए उनके बारे में जानने का प्रयास। तो ये कुल मिलाकर के आपका लगभग ग्यारह चैप्टर्स में आपका संपन्न हो जाएगा। कोई चिंता करने की आपको आवश्यकता नहीं, मैं आपको बहुत ही सरल भाषा में समझाने का प्रयास करूँगा, ठीक है। अगस्त कॉम्ट की बात की है तो सबसे पहले अगस्त कॉम्ट के बारे में आपको पढ़ना है। अगस्त कॉम्ट का जन्म कब हुआ था भाई, आप सभी को पता होगा कब हुआ था, सत्रह सौ अट्ठानबे में। मैं एक बात सभी जितने भी आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं, चूँकि आपसे प्रश्न क्या पूछेगा, आपसे प्रश्न इन्हीं के जन्म और मृत्यु को लेकर के पूछेगा, तो मैं उससे पहले सभी जितने भी आपके इसमें शामिल हैं, मतलब समाजशास्त्री आपके पाठ्यक्रम में, उनके मैं जीवन और मृत्यु के बारे में एक बार बता दूं। सबसे पहला नाम आप पढ़ेंगे अगस्त कॉम्ट के बारे में। किसके बारे में भैया? अगस्त कॉम्ट। बहुत ध्यान समझिएगा, अगस्त कॉम्ट, ठीक है। अगस्त कॉम्ट का जन्म कब हुआ था? अगस्त कॉम्ट का जन्म हुआ था सत्रह सौ अट्ठानबे में। मृत्यु कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन में। ऑब्जेक्टिव पढ़ रहे हैं तो ये जरूर आएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका अगस्त कॉम्ट के बारे में। आगे बढ़ते हैं और दूसरे आपके पाठ्यक्रम में क्या संकलित है भाई, अगले जो कवि हैं, मतलब अगले जो समाजशास्त्री हैं, उनका क्या नाम है? उनका नाम है स्पेंसर। स्पेंसर का पूरा नाम जानते हैं आप लोग, हर्बर्ट स्पेंसर उनका पूरा नाम है, ठीक है। हर्बर्ट स्पेंसर जो है, इनका जन्म कब हुआ था? अठारह सौ बीस में इनका जन्म होता है। मृत्यु उन्नीस सौ तीन ईस्वी में हो जाती है, बात ध्यान रखिएगा। हर्बर्ट स्पेंसर की मैं बात करता हूँ। सामाजिक डार्विनवाद का सिद्धांत इन्होंने दिया, सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत भी दिया है। अगस्त कॉम्ट की बात की है तो प्रत्यक्षवाद की बात उन्होंने, मतलब प्रत्यक्षवाद की अवधारणा उन्होंने दी है। तीन स्तरों का नियम यानी त्रिस्तरीय नियम दिया है अगस्त कॉम्ट ने। विज्ञानों के संतरण के बारे में अगस्त कॉम्ट ने ही बताया है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तीसरा जो आप में जो तीसरे विद्वान शामिल हैं उनका नाम है दुर्खीम। दुर्खीम का पूरा नाम है इमाइल दुर्खीम, ठीक है। और दुर्खीम की अगर बात की जाए, मैं लिख दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को ध्यान रहे और बहुत ध्यान समझिएगा। दुर्खीम की अगर बात की जाए, दुर्खीम की बात की जाए तो इनका जन्म हुआ था अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में। मैं आपको ऐसे एक सीरियल से, चूँकि अगस्त काम्ट सबसे पहले समाजशास्त्री और अगस्त काम्ट को ही समाजशास्त्र का जनक भी कहा जाता है, ठीक है। तो अगस्त काम्ट का जन्म सत्रह सौ अट्ठानबे में होता है, मृत्यु अठारह सौ सत्तावन में होती है। फिर उसके बाद आते हैं स्पेंसर। स्पेंसर अठारह सौ बीस में पैदा होते हैं और उन्नीस सौ तीन में उनकी मृत्यु हो जाती है। फिर उसके बाद में आप देखते हैं, मतलब कि ये एक प्रकार से अगस्त काम्ट बड़े हैं, मतलब अगस्त काम्ट जो है हर्बर्ट स्पेंसर से पहले के हैं, हर्बर्ट स्पेंसर इमाइल दुर्खीम के पहले के समाजशास्त्री हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हम एक क्रम के अनुसार चल रहे हैं, ठीक है। सबसे बड़े समाजशास्त्री मतलब सबसे पहले आए समाजशास्त्री, फिर उसके बाद में जो समाजशास्त्री आए उन्हीं के अकॉर्डिंग मैं चर्चा कर रहा हूँ। तो इमाइल दुर्खीम का जन्म हुआ था अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में, यानी कि जब अगस्त काम्ट की मृत्यु हुई थी अठारह सौ सत्तावन में, उसके एक साल के बाद में इमाइल दुर्खीम पैदा हुए थे, समझ रहे हैं ना।
समझ रहे हैं बिल्कुल, बहुत ध्यान समझिएगा। इसके अलावा इनकी मृत्यु हुई थी इमाइल दुर्खीम की 1917 में। इनके जो बड़े फेमस फेमस जो सिद्धांत है उनमें सिद्धांतों में एक सामाजिक तथ्य का जो अवधारणा है उसको जानना है, मतलब उसके बारे में प्रश्न आपसे आता है कि सामाजिक जो तथ्य है उसकी अवधारणा किसने दी, तो आप बताएंगे इमाइल दुर्खीम। आपसे पूछेगा यांत्रिक एकता एवं स्वाभाविक एकता के बारे में किसने बताया, तो इसको भी इमाइल दुर्खीम ने बताया था। आपसे पूछे आत्महत्या का सिद्धांत किसने दिया, तो आप बताएंगे इमाइल दुर्खीम ने दिया, ठीक है। तो ये हो गए इमाइल दुर्खीम, जो चौथे आपके पाठ्यक्रम में मतलब संकलित हैं और चौथे जो समाजशास्त्री हैं इमाइल दुर्खीम के बाद आते हैं परेटो। परेटो का नाम आपको पता होगा, परेटो परेटो आपको सुना होगा आपने, लेकिन इनका पूरा नाम है बिल फ्रेडो परेटो, ठीक है। तो परेटो की अगर बात की जाए तो परेटो का जन्म कब हुआ था? परेटो का जन्म कब हुआ था भाई? परेटो का जन्म हुआ था अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में इनका जन्म हुआ था और मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में। ध्यान रखेंगे तथ्यों को, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और आपसे ऑब्जेक्टिव में और भी प्रश्न बन सकता है कि तार्किक एवं अतार्किक क्रिया के बारे में किसने बताया था, तो परेटो ने ही बताया था। अवशिष्ट चालक और भ्रांत तर्कों के बारे में किसने समझाया, तो परेटो ने ही समझाया था। इसके बाद में आते हैं पांचवें समाजशास्त्री आपके पाठ्यक्रम के हिसाब से, तो वो हैं मार्क्स। मार्क्स का नाम आप जानते होंगे, कार्ल मार्क्स, आपने सुना होगा, मार्क्सवादी विचारधारा भी चलती है। तो कार्ल मार्क्स की अगर बात की जाए तो जो कार्ल मार्क्स हैं, इनका जन्म हुआ था अठारह सौ अठारह ईस्वी में। कब हुआ था? अठारह सौ अठारह में। मृत्यु कब हुई थी? अठारह सौ तिरासी ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती, ध्यान रखिएगा। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद इनका बड़ा फेमस सिद्धांत है। आ, क्लास स्ट्रगल यानी वर्ग संघर्ष का सिद्धांत इन्होंने दिया, ये सब ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऐतिहासिक भौतिकवाद की बात करी इन्होंने, अलगाव का सिद्धांत दिया, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत दिया कार्ल मार्क्स, ठीक है। तो इनको भी हमको पढ़ना है। तो यहाँ से ये ऑब्जेक्टिव प्रश्न बहुत सारे बनते हैं मरण और जन्म को लेकर के। इसके अलावा जन्म मरण के साथ ही साथ उनके जो सिद्धांत है उन सिद्ध, ये सिद्धांत किसने दिया, वो सिद्धांत किसने दिया, तो ये सारी चीज़ें आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद में अगले आते हैं छठे नंबर के आपके पाठ्यक्रम के हिसाब से, उनका नाम है मैक्स वेबर। मैक्स वेबर का भी आप लोगों ने बहुत नाम सुना होगा चार सेमेस्टर में पिछले, ठीक है। मैक्स वेबर के बारे में आप लोग जरूर जानते होंगे। इनका जन्म कब हुआ था भाई? मैक्स वेबर का जो जन्म हुआ था अठारह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था। ध्यान से ध्यान सुनिएगा, अठारह सौ चौंसठ में इनका जन्म हुआ था। मृत्यु इनकी हुई थी उन्नीस सौ बीस ईस्वी में, ध्यान रखेंगे, ठीक है। सामाजिक क्रिया के बारे में इन्होंने अवधारणा दी। शक्ति एवं सत्ता के सिद्धांत में मैक्स वेबर के विचार हैं बड़े ज़बरदस्त। तो प्रश्न आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछेगा शक्ति और सत्ता का सिद्धांत किसने दिया, तो आप बताएंगे मैक्स वेबर ने दिया है, ठीक है। इसके अलावा प्रोटेस्टेंट नीति और पूंजीवाद नीति जो है उन दोनों की तुलनात्मक अध्ययन के बारे में अगर किसने चर्चा करी तो वो मैक्स वेबर ही हैं। इसके बाद में जो अगले विद्वान आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं, अगले समाजशास्त्री हैं, उनका नाम है हर्बर्ट मीड। हर्बर्ट मीड की अगर बात की जाए तो हर्बर्ट मीड जो हैं उनकी अगर हम बात करें, लिख लेते हैं हर्बर्ट मीड, ठीक है।
हर्बर्ट मीड, समझिएगा बड़े ध्यान से। हर्बर्ट मीड की जो जन्म हुआ था अठारह में हुआ था, यानी कि मैक्स वेबर से ये एक साल छोटे थे, ठीक है, मतलब एक साल बड़े थे ऐसा कहेंगे, ठीक है, क्योंकि चौंसठ में वो पैदा हुए थे और ये तिरसठ में ही हो गए थे हर्बर्ट मीड, तो एक साल मान लीजिए आप बड़े थे और 1931 में इनकी जो है मृत्यु हो जाती है। इनके सिद्धांतों में आपसे प्रश्न पूछा जाता है प्रतीकात्मक अंतरक्रियावाद का सिद्धांत किसने दिया, तो हर्बर्ट मीड ने दिया। आपसे पूछेगा स्व की सामाजिक अवधारणा के बारे में, मैं और मुझे की जो अवधारणा है उसको हर्बर्ट मीड ने ही बताई है, ठीक है। मैं, मुझे और स्व की अवधारणा जो है वो हर्बर्ट मीड ही बताते हैं। एक मनोविश्लेषणकारी मतलब मनो वैज्ञानिक टाइप के समाजशास्त्री हैं हर्बर्ट मीड, ये आप लोगों ने नाम जरूर सुना होगा इनका। इसके बाद में आपके पाठ्यक्रम में जो अगले हैं उनकी अगर बात की जाए तो आठ नंबर पे आपके पाठ्यक्रम के हिसाब से आपने नाम सुना होगा पार्सन्स का। पार्सन्स का पूरा नाम है टालकट पार्सन्स। तो पार्सन्स की अगर बात की जाए, लिख लीजिएगा पार्सन्स के बारे में। पार्सन्स का जन्म हुआ था 1902 ईस्वी में और मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ नवा उन्यासी ईस्वी में, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। आपको बता दूं सामाजिक क्रिया का सिद्धांत भी इन्होंने दिया था। सामाजिक क्रिया को लेकर के कई लोगों ने सामाजिक क्रिया पर अपने विचार रखे हैं, ठीक है। सामाजिक व्यवस्था के सिद्धांत इन्होंने दिया था। इसके अलावा प्रतिमानित विकल्प का सिद्धांत भी टालकट पार्सन्स ने दिया था। इसके बाद में जो लास्ट है आपके पाठ्यक्रम में संकलित है उनका नाम है आर के मर्टन, जिनको रॉबर्ट के मर्टन भी कहा जाता है, चूँकि आर का फुल फॉर्म होता है रॉबर्ट और के मर्टन, ठीक है। तो रॉबर्ट के मर्टन इनका नाम है, यानी मैं शॉर्ट फॉर्म में आपको लिखता हूँ मर्टन, ठीक है। मर्टन का जन्म हुआ था 1910 ईस्वी में, ठीक है, यानी टालकट पार्सन्स के आठ सालों के बाद में आर के मर्टन जी का जन्म होता है और इनकी मृत्यु जो हो जाती है 2003 में आकर के होती है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से ये जो जितने भी आपके पाठ्यक्रम में समाजशास्त्री थे उनके बारे में थोड़ा जानकारी मैंने आपको दी ताकि आप आसानी से और चीज़ों को समझ पाएँ। अब हम चर्चा करेंगे भाई प्रश्नों के बारे में कि आखिरकार कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। देखिए प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है द वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। अंग्रेजी में भी लिखा हुआ है द मतलब name of author of the book the wealth of nation is. Wealth of nation जो पुस्तक है इसको किसने लिखा है बताएं सभी लोग। थॉमस हॉब्स ने, जॉन लॉक ने, रूसो या एडम स्मिथ ने। आपको बता दूं कि जो एडम स्मिथ है ये एक अर्थशास्त्री भी हैं और जाहिर सी बात है वेल्थ ऑफ नेशन की वेल्थ माने धन होता है, तो वेल्थ ऑफ नेशन की बात कर रहा है तो एडम स्मिथ ही एक अर्थशास्त्री इसमें है। और एडम स्मिथ की एक पुस्तक है, बड़ी फेमस पुस्तक है। एडम स्मिथ जो है ये अर्थशास्त्र के जनक भी कहे जाते हैं, बात भी ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सी एक दशा ज्ञानोदय से संबंधित नहीं है? Which one of the following, following condition is not related to enlightenment. बताएं जो इनलाइटमेंट है यानी जो ज्ञानोदय है उससे कौन सी दशा रिलेटेड नहीं है? व्यक्ति की स्वतंत्रता, कैथोलिक नियमों का पालन, तर्कनावाद या उपयोगितावाद। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो इनमें से खास करके अगर बात की जाए जो ज्ञानोदय से रिलेटेड नहीं है, आपसे पूछ रहा है ज्ञानोदय से रिलेटेड नहीं है, तो कैथोलिक नियमों का पालन जो है ये ज्ञानोदय से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। प्रोटेस्टेंट नीति का पालन जो है वो ज्ञानोदय से रिलेटेड है, क्योंकि प्रोटेस्टेंट नीति आ गई थी उस समय और कैथोलिक नियम जो थे, कैथोलिक जो धर्म था उसके नियमों की एक प्रकार से उनका पालन नहीं हो रहा था, यानी व्यक्ति की स्वतंत्रता, इंडिविजुअल फ्रीडम भी मिल जाती है और इसके अलावा तर्कनावाद भी आ जाता है और उपयोगितावाद भी एक प्रकार से होता है। खास करके ये एक दशाएं हैं खास करके ज्ञानोदय की, इनलाइटमेंट की ये तीन दशाएं हैं, जबकि जो कैथोलिक नियमों का पालन करना है ये उससे पहले की दशा हुआ करती थी, ठीक है, पुनर्जागरण से। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगला प्रश्न है, इतिहास के दर्शन की मौलिक मान्यता है कि द, यानी कि आपको यहाँ पर इंग्लिश में लिखा हुआ है कि the basic assumption of philosophy of history is, बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या है। इतिहास के दर्शन की मौलिक मान्यता क्या है, ऑप्शन आपको दिए गए हैं, बताएं। ऑप्शन ये दिया है सामाजिक विकास की व्याख्या केवल इतिहास के आधार पर की जा सकती है, ऐसी बात नहीं है, सामाजिक विकास की व्याख्या केवल इतिहास के आधार पर नहीं की जा सकती, मतलब केवल इतिहास को ही अगर आप आधार मानेंगे तो सामाजिक विकास के बारे में आप नहीं जान पाएंगे। तो यानी ये मान्यता एक प्रकार से इतिहास के मौलिक दर्शन की मान्यता नहीं है, ठीक है। अब मान्यता है कौन? दूसरा ऑप्शन है विभिन्न समाज सरल अवस्था से जटिल अवस्था की ओर बढ़ते हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका बी ऑप्शन। यानी इतिहास के दर्शन की जो मौलिक मान्यता है वो यही मान्यता है कि विभिन्न समाज जो होते हैं वो आ, सरल अवस्था से लेकर के असरल समाज से जटिल समाज की ओर बढ़े। चूँकि शुरुआती आप मनुष्यों के जीवन को देखेंगे तो रोटी कपड़ा मकान बस यही उनको ढूंढना होता था। सबसे पहले केवल रोटी खाने की सोचते थे, फिर उनको एक प्रकार से लगा कि भाई धूप से बचना है या तो वस्त्र का धारण कर लिया, फिर उनको लगा भाई बारिश वगैरह होती है और भी तमाम सारी चीज़ें होती हैं कहीं पर रहने छुपने के लिए तो एक घर भी होना चाहिए। तो रोटी कपड़ा मकान ये प्राथमिक आवश्यकताएँ हैं। और बाकी आजकल तो बहुत सारी आवश्यकताएं हैं भाई, रोटी कपड़ा मकान तो सभी को मिल रहा है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको नहीं मिल रहा है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको एक प्रकार से एसी और दुनिया भर की सुख सुविधाएँ मिल रही हैं। तो कहीं ना कहीं पे विभिन्न समाज जो आजकल आप देख रहे हैं, तो पहले समाज एकदम से सरल था, कोई ज़्यादा कुछ ये लाग लपेट और दुनिया भर का ये झंझट नहीं हुआ करता था। आजकल ये झंझट है दुनिया भर का और बहुत सारा एक प्रकार से काम बढ़ गया है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिए। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, बाकी सब गलत है। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। वाटोमोर के अनुसार 19वीं शताब्दी के आरंभ में इतिहास का दर्शन किस आलोचक की रचनाओं से बहुत अधिक प्रभावित हुआ? According to Bottomore in the beginning of nineteenth century nineteenth century the philosophy of history was influenced by the writing of which thinker. बताएं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। प्रश्न है बाटोमोर के अनुसार 19वीं शताब्दी के आरंभ में इतिहास का दर्शन किस विचारक की रचनाओं में बहुत अधिक प्रभावित हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हीगल और सेंट साइमन, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। इतिहास के दर्शन के आधार पर लीपले तथा चार्ल्स बूथ ने अध्ययन की किस पद्धति का उपयोग करना आरंभ किया? On the basis of philosophy of history Lepley and Charles Charles Booth started using which of the following method of study? ऐतिहासिक विधि यानी हिस्टोरिकल मेथड, सर्वेक्षण विधि यानी सर्वे मेथड, सांख्यिकीय विधि या स्टेटिकल मेथड, या फिर ये सभी उपर्युक्त सभी यानी all of these. Correct answer इसका क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा, इसका करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर जो इतिहास के दर्शन के आधार पर लीपले और चार्ल्स बूथ ने जो अध्ययन की पद्धति अपनाई वो पद्धति थी सर्वे मेथड, यानी कि सर्वेक्षण विधि को अपनाया था इन लोगों ने। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, सर्वे मेथड यानी सर्वेक्षण विधि। ठीक है, ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बा सर्वेक्षण विधि। अगला प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न है यूरोप में एक प्रतिनिधि सरकार का राजनीतिक दर्शन किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? Who presented the political philosophy of representative government in Europe? Rousseau, Thomas Hobbes, John Locke या फिर स्पिनोज़ा। बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है, यूरोप में एक प्रतिनिधि सरकार का राजनीतिक दर्शन किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा में आपके आ सकता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जॉन लॉक। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जॉन लॉक, ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। वर्तमान राजनीतिक चिंतन में किसे पहले धर्मनिरपेक्ष विचारक के रूप में मान्यता दी जाती है? In the present political thought who is recognised as the first secular thinker? यानी धर्मनिरपेक्ष विचारक के रूप में सबसे पहले जो चिंतन है वर्तमान राजनीतिक चिंतन में किसे पहले धर्मनिरपेक्ष विचारक के रूप में हम लोग जानते हैं, वो कौन से विचार? अब्राहम लिंकन या कार्ल मार्क्स या रूसो या फिर वाइको। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वाइको। ऑप्शन नंबर डी में दिए है वाइको। ये है वर्तमान राजनीतिक चिंतन में पहले धर्मनिरपेक्ष विचारक। ठीक है, ऑप्शन नंबर द करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अपने राजनीतिक दर्शन में किसने सबसे पहले इस तथ्य पर बल दिया कि मानव की अनुपमता उसकी सामाजिकता में निहित है? In his political philosophy who for the first time emphasized on the fact that the uniqueness of man lies in his sociability. Correct answer इसका क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मानव की अनुप अनुपमता उसकी सामाजिकता में निहित है, ऐसा कहने वाले जो विचारक हैं या विद्वान हैं उनका नाम है मॉन्टेस्क्यू। आप लोगों ने नाम जरूर सुना होगा मॉन्टेस्क्यू का। ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका। फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहिएगा। चलें जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न है, देखिएगा सभी लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से हम लोग प्रश्नों को जान रहे हैं और भी मॉडल पेपर आएंगे और चैप्टर वाइज वीडियो भी आपके समक्ष आती रहेगी। हम लोग चर्चा कर रहे हैं sociology ba 5th semester के नवीनतम पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग न्यू मॉडल पेपर है ये ऑब्जेक्टिव टाइप का, जो कि बहुत सारे विश्वविद्यालयों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं और चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। चलिए, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या है भाई? प्रश्न आ चुका है, निम्नांकित में से कौन सा एक युग्म सही है? Which one of the following pair is correct. पहला प्रश्न है कि फ्रांस की क्रांति सन सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी मतलब सत्रह सौ तिरालीस ईस्वी में हुई थी, ये बताएं सही है या, या फिर आगे दिया है सामंतवाद में आर्थिक शोषण, ये सही है, या फिर अगला आपको दिया गया है, अगला आपको दिया गया कैथोलिक चर्च या मानवतावाद, या अगला दिया ज्ञानोदय परंपरावादी चिंतन। तो इसमें युग कौन सा युग्म सही है ऐसा पूछा जा रहा है, तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ये तो बिल्कुल गलत है पहले वाला, ठीक, सत्रह सौ नवासी के आसपास फ्रांस की क्रांति आती है, ये बिल्कुल गलत है। अगर बात की जाए सामंतवाद आर्थिक शोषण, बिल्कुल सामंतवाद में आर्थिक शोषण ही हुआ है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका बा ही बिल्कुल करेक्ट आंसर है, यानी ये युग्म सही है बिल्कुल, ठीक है, बी वाला, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्नांकित में से किस लेखक ने व्यक्तिगत स्वतंत्रता की मांग को लेकर फ्रांस की जनता को क्रांति के लिए प्रेरित किया? Which of the following writer motivated the public of France for the demand of individual freedom? Rousseau, Stalin, Auguste Comte या फिर पैरेटो। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है रूसो। जैसे Rousseau is right answer, option number uh correct answer होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, फ्रांस की क्रांति, इंग्लैंड की क्रांति, ये सब और अमेरिका की क्रांति, ये सब मैं पढ़ाऊंगा। अगला प्रश्न है, फ्रांस की क्रांति से पहले सभी राजनीतिक निर्णय जिस सदन के द्वारा लिए जाते थे उसका नाम था, क्या नाम था? यानी before French revolution the assembly by which all political decisions were taken in France was named as common status, national status या फ्यूडल स्टेटस या फिर जनरल स्टेटस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जनरल स्टेटस। फ्रांस की क्रांति से पहले सभी राजनीतिक निर्णय जो होते थे वो जनरल स्टेटस के द्वारा लिए जाते थे। ऑप्शन नंबर इसका दा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है भाई, सभी लोग देखेंगे।
प्रश्न सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस की क्रांति के बाद निम्नांकित में से कौन फ्रांस का नया सम्राट बनता है? After French revolution in 1789 out of the following who become new emperor of France, बताएं। टोक्याविले, ब्रूनो, मार्टिन लूथर या फिर नेपोलियन। तो कौन बना था भाई? तो इसका करेक्ट आंसर बिल्कुल आप सभी लोग बिल्कुल सही गेस कर रहे हैं और मुझे लगता है वही आंसर जो आप गेस कर रहे हैं वही करें। बिल्कुल लगना क्या है, वही है नेपोलियन बोनापार्ट। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। थोड़ा सा जुकाम है और गले में भी दिक्कत है तो आप लोग थोड़ा मैनेज करेंगे, ठीक है। थोड़ा धीरे आवाज़ ज़रूर जा रही होगी मेरे हिसाब से, जहाँ तक मुझे लगता है, लेकिन आपको, आपके लिए ठीक ठाक ही आवाज़ जा रही होगी। अगला प्रश्न है, निम्नांकित कथन में सही विकल्प का चयन करके रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। In the following statement fill up the blank space by selecting correct alternative. बताएं। कथन है आपका, फ्रांस की क्रांति के फलस्वरूप वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था में डैश को विशेष महत्व दिया जाने लगा। स्टेटमेंट आपको यह अंग्रेजी में दिया गया है, as a result for French revolution dash was achieved more important in the political system of French. Pope की सत्ता, जनता की संप्रभुता, मजदूर वर्ग या कैथोलिक चर्च। यानी फ्रांस की क्रांति के फलस्वरूप वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था में एक प्रकार से किसको विशेष महत्व दिया जाने लगा, प्रश्न आपसे ये पूछा जा रहा है। तो किसको बताएं भाई, सभी लोग बताने का प्रयास करें। बिल्कुल जनता की संप्रभुता, सॉवरेनिटी ऑफ पीपल, बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। फ्रांस की क्रांति को समझना वास्तव में 19वीं शताब्दी के बौद्धिक इतिहास को समझना है, यह कथन किसने कहा था? To understand French revolution is virtually an understanding of intellectual history of nineteenth century, who said it? किसने कहा था? बोगाडर्स, कार्ल मार्क्स या फिर लियो गरसाय या फिर अब्राहम लिंकन। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? यानी फ्रांस की क्रांति को समझना वास्तव में 19वीं शताब्दी के बौद्धिक इतिहास को समझना है, इसको कहने वाले विद्वान हैं लियो गरसाय। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न। सन 1770 तथा 1830 ईस्वी के बीच इंग्लैंड में होने वाले औद्योगिक विकास को क्या कहेंगे आप? Between the year 1770 and 1830 the industrial development of England is termed as, औद्योगिक क्रांति बोलेंगे या औपनिवेशिक उपनिवेशवाद, मतलब औद्योगिक उपनिवेशवाद बोलेंगे, औद्योगिकरण बोलेंगे या औद्योगिक प्रसार बोलेंगे। तो उसको क्या बोलेंगे भाई, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो जो 1770 से 1830 ईस्वी में इंग्लैंड के बीच जो औद्योगिक विकास हुआ उसको हम ही, उसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, यानी कि औद्योगिक क्रांति के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, इंग्लैंड के सम्राट के द्वारा स्थापित पहले बैंक का क्या नाम था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा में आ सकता है। The name of first bank established by the emperor of England was, यानी इंग्लैंड के सम्राट के द्वारा स्थापित पहले बैंक का क्या नाम था भाई? तो पहला जो बैंक था उसका नाम था bank of England. Option number सा में दिया bank, bank of England correct answer हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग बड़े अच्छे तरीके से जान पा रहे होंगे कि आखिरकार कैसे प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। ठीक है, चले चैप्टर वाइज वीडियो भी आपके लिए मैं, अ, व्यवस्थित कर रहा हूँ, तो आप परेशान मत होइएगा क्लासेस को लेकर के। ये भी एक क्लास ही है, आप जान पा रहे हैं संपूर्ण सिलेबस के बारे में अभी से आप जान पा रहे हैं। अभी से अगर आप मॉडल पेपर ही यही तैयार कर लेंगे, लगातार दो तीन चार बार इस वीडियो को देख लेंगे परीक्षा तक, तो आपका एक प्रकार समझिए कि बेड़ा पार है। ठीक है, ऑब्जेक्टिव वालों के लिए बता रहा हूँ, एक दो, दो मॉडल पेपर ऑब्जेक्टिव का और दे दूंगा मैं, और तीन चार मॉडल पेपर लिखित के दे दूंगा, और साथ ही साथ उससे पहले मैं क्लासेस लगभग करवा चुका हूँगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम लोग चर्चा करेंगे। अब की बार 5th semester में विधिवत तरीके से हम लोग तैयारी करने वाले, इसीलिए मैं बहुत पहले से प्रारंभ कर दिया हूँ। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। निम्नांकित में से कौन एक काम्ट के द्वारा लिखी गई महत्वपूर्ण पुस्तक का नाम है? अगस्त काम्ट की बात कर रहा है। मैंने आपको बताया भी था कि सत्रह सौ अट्ठानबे में इनका जन्म हुआ था, अठारह सौ सत्तावन में मृत्यु हुई थी। ठीक है, प्रत्यक्षवाद इनकी बड़ी फेमस अवधारणा है, आप सभी को पता होगा। ठीक है, और आपको बता दूं कि अगस्त काम्ट जो है, प्रश्न आपसे अगस्त काम्ट से क्या पूछा गया भाई? प्रश्न आपसे पूछा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो आप सभी लोग बड़े ध्यान से इस प्रश्न को करिएगा। प्रश्न क्या दिया हुआ है? प्रश्न दिया हुआ है निम्नांकित में से कौन एक काम्ट के द्वारा लिखी गई महत्वपूर्ण पुस्तक है, बताएं। प्रिंसिपल्स ऑफ sociology या फिर पॉजिटिव sociology या the course of positive philosophy, the new science of sociology. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा the course of positive philosophy, option number इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सा ऑप्शन इज राइट आंसर, यानी, अ, the course of positive philosophy ये इन, इनकी एक प्रकार से, अ, काम्ट के द्वारा लिखी गई महत्वपूर्ण पुस्तक है, जो इन्हीं ऑप्शन में से है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, अगस्त काम्ट ने समाज के विज्ञान को समाजशास्त्र के नाम से, अ, किस वर्ष संबोधित किया? In which year Comte addressed the new science of society by the name of sociology. बताएं, यानी sociology नाम चूंकि अगस्त काम्टे ने ही दिया था, और अगस्त काम्ट ने चूंकि नाम दिया था इसीलिए, और अगस्त काम्ट ने सबसे पहले समाजशास्त्र को एक व्यवस्थित तरीके से अध्ययन करने का काम भी किया, और इसीलिए खास करके इनको समाजशास्त्र का जनक यानी फादर ऑफ sociology भी कहा जाता है। तो समाजशास्त्र जो नाम इन्होंने दिया था sociology नाम, वो कब दिया था, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। तो बिल्कुल आप सभी के करेक्ट आंसर है अठारह सौ अड़तीस में। आप सुनते होंगे कि भाई समाजशास्त्र का विकास शुरू हुआ, समाजशास्त्र का उदय कब हुआ? अठारह सौ अड़तीस में। तो जब उदय का मतलब यही है कि भाई अठारह सौ अड़तीस, बिल्कुल यहाँ पर उन्नीस सौ अड़तीस दे रखा, नहीं अठारह सौ अड़तीस कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर अंग्रेजी में थोड़ा सा मिस्टेक यहाँ पर है, अठारह सौ कर लीजिएगा, ठीक है इसको। तो अठारह सौ अड़तीस में एक प्रकार से सबसे पहले sociology को मतलब sociology कहा इन्होंने, मतलब sociology को उससे पहले क्या कहा जाता था, प्रश्न ये भी आपके मन में उठ रहा होगा। बिल्कुल बहुत सही प्रश्न उठ रहा है और ये प्रश्न पिछले कई बार आप देखते हैं, जैसे पिछली बार जब फर्स्ट सेमेस्टर में जब आप पढ़ते थे फर्स्ट ईयर में, तो ये सारा सिलेबस उसी में आपको पढ़ना पड़ता था। तो उसमें अगस्त काम्ट जो थे उनके बारे में मैंने आपको बताया था और शुरुआत में मैं हर समाजशास्त्र के लेक्चर में ये बताता हूँ समाजशास्त्र के उद्भव और विकास में कि भाई समाजशास्त्र को जब समाजशास्त्र नहीं कहा जाता था, यानी अठारह सौ अड़तीस के पहले क्या कहते थे उसको, तो उसको हम लोग सामाजिक भौतिकी कहते थे। क्या कहते थे? सोशियो फिजिक्स के नाम से जानते थे, यानी सामाजिक भौतिकी के नाम से, सामाजिक भौतिकी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सामाजिक भौतिकी के नाम से उसको हम लोग जानते थे। क्लियर? तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में आ सकता है। तो अठारह सौ अड़तीस में समाजशास्त्र को sociology यानी समाजशास्त्र कहा था, sociology कहा था किसने? अगस्त काम्ट ने। अगला प्रश्न, निम्नांकित में से कौन सा एक कथन सत्य है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। आ, मैं कथनों को पढ़ रहा हूँ, आप लोग ध्यान करिए तब तक कि कौन सा कथन आपका सत्य हो सकता है। पहला कथन है प्रत्यक्षवाद के प्रतिपादक जे एस मिल थे, गलत है। प्रत्यक्षवाद के प्रतिपादक कौन है भाई? आपके यही है, अगस्त काम्टे ही है। प्रत्यक्षवाद अध्ययन की एक पद्धति है। प्रत्यक्षवाद क्या अध्ययन की एक पद्धति है? आप लोग विचार विमर्श करिए। प्रत्यक्षवाद एक समाजशास्त्रीय सिद्धांत है या प्रत्यक्षवाद सामाजिक पुनर्निर्माण की एक योजना है? तो प्रश्न है निम्नांकित में से कौन सा एक कथन सत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सभी लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो प्रत्यक्षवाद एक जो है अध्ययन की पद्धति भी है, ठीक है। जो पॉजिटिविज्म है ये मेथड ऑफ स्टडी भी है, खास करके sociology को पढ़ने का। वैसे प्रत्यक्षवाद की अगर बात की तो एक सामाजिक मतलब एक समाजशास्त्रीय सिद्धांत, चूँकि उस समय सिद्धांतों के बारे में उतना ज़्यादा कह नहीं सकते, लेकिन एक सिद्धांत भी हो सकता है और एक पद्धति भी हो सकती है। तो इन दोनों में एक प्रकार से यहाँ पर बा और सा में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट है, लेकिन फिर भी आप मान करके चलिएगा करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। प्रत्यक्षवाद एक समाजशास्त्रीय सिद्धांत है, लेकिन ये संशय है, तो इन दोनों में से कोई एक है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। यहाँ पर या तो एक ऑप्शन आप मान लीजिए डी ऑप्शन में कि ए और मतलब बी और सी दोनों, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। वैसे आपको किताबों वगैरह में आप पढ़ेंगे तो आपको अध्ययन पद्धति ही मिलेगा, चूँकि प्रत्यक्षवाद जो है एक अध्ययन पद्धति में भी प्रयोग किया जाता है, अध्ययन पद्धति भी है, ठीक है। समाजशास्त्री सिद्धांत भी, सिद्धांत नहीं मान सकते हैं, चूँकि सिद्धांत इसलिए नहीं मान सकते हैं क्योंकि उस समय आपको बता दूं कि सिद्धांत उसको कहते हैं जो एकदम से क्लियर होता है भाई, उसमें आलोचनाएं उसकी कम की जाती हैं, त्रुटियां कम होती हैं, कई चीज़ें होती हैं उसमें। तो इस हिसाब से एक पद्धति के रूप में इसको तो स्वीकार मिलता है, लेकिन एक सिद्धांत के रूप में बहुत सारे विद्वान इसके आलोचना करते हैं, तो ये थोड़ा सा संशय है। लेकिन भी बी ऑप्शन या सी ऑप्शन में से कोई एक है, लेकिन बी ऑप्शन आप मानकर चलिए, लेकिन नब्बे परसेंट बी ऑप्शन ही है, दस परसेंट में आपका ये आएगा।
अगला प्रश्न आप देखिएगा, निम्नलिखित में से किन विशेषताओं का समूह प्रत्यक्षवाद की प्रकृति को दर्शाता है? विच ऑफ द स्टडी, मतलब which of the following set of characteristics reflects the nature of positivism, यानी किन विशेषताओं का समूह प्रत्यक्षवाद की प्रकृति को दर्शाता है? तो क्या दर्शाता है भाई, बताने का प्रयास करेंगे। घटनाओं की व्याख्या, प्रयोग तथा समस्याओं का निराकरण, या घटनाओं का अवलोकन, परीक्षण या वर्गीकरण। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? घटनाओं का अवलोकन, परीक्षण और वर्गीकरण, observation, experiment and classification of phenomena. Correct answer आपका हो जाएगा बी ऑप्शन। यानी सबसे पहले अब बिल्कुल एकदम से क्लियर होगा इस प्रश्न को पढ़ने के बाद में कि प्रत्यक्षवाद क्या है। एक समाजशास्त्रीय सिद्धांत नहीं है, ये क्या है? एक प्रत्यक्षवाद जो है वो एक अध्ययन विधि है, किसकी? समाजशास्त्र की। तो ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका बा ऑप्शन हो जाएगा, सौ परसेंट क्लियर हो गया। ठीक है, क्योंकि जो अध्ययन पद्धतियाँ होती है उसी में ही एक प्रकार से अवलोकन, परीक्षण और वर्गीकरण, ये सब एक प्रकार से क्या होती है, ये सब, ये सब भी विधियाँ हैं एक प्रकार से, ठीक है, जिनके माध्यम से वो मेथड होता है। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। विज्ञानों के संस्तरण में काम्ट ने किसे आधारभूत विज्ञान के रूप में स्पष्ट किया? चूंकि अगस्त काम्ट जो है उन्होंने विज्ञानों की प्राचीनता से लेकर के आधुनिकता तक के संदर्भ में बताया कि भाई पहले कौन सा विज्ञान बना, पहले कौन सा सब्जेक्ट आया, उसके बाद में कौन सा, तो उसी के बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है। ठीक है, तो विज्ञानों के संस्करण में काम्ट ने जो सबसे पहला जो विषय बनाया, आधारभूत विषय बनाया, वो किसको बनाया था? तो वो बनाया था किसको भाई? गणित शास्त्र को, मैथमेटिक्स को। सबसे पहले मैथमेटिक्स उन्होंने रखा था। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये प्रश्न आपका हंड्रेड परसेंट आने वाला, याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, निम्नांकित में से किसे काम्ट ने सर्वाधिक जटिल विज्ञान माना है? Out of the following which is regarded the most complex science by Comte. मतलब काम्टे ने सर्वाधिक जटिल विज्ञान किस विज्ञान को माना है, बताएं, सबसे कठिन या जटिल जिसको आप बोलते हैं। ठीक है, फटाफट से आप बताइए, यानी कॉम्प्लेक्स साइंस कौन है? खगोल शास्त्र, समाजशास्त्र, जीवशास्त्र, रसायन शास्त्र। तो इनका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? समाजशास्त्र। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। समाजशास्त्र जो है वो जटिल विज्ञान मानते हैं किसको? वो sociology को मानते हैं। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न है काम्ट द्वारा प्रतिपादित तीन स्तरों का नियम। तीन स्तरों का नियम मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था। तो काम्ट द्वारा प्रतिपादित तीन स्तरों का नियम बौद्धिक विकास की किस प्रक्रिया का प्रतिनिधित्व करता है? The law of three stage propounded by Comte represents to which process of intellectual development. चक्रीय प्रक्रिया, सामाजिक प्रक्रिया, उद्विकासीय प्रक्रिया। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका उद्विकासीय प्रक्रिया। ठीक है, एवोल्यूटरी प्रोसेस। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
ये सब ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग समझ पा रहे हैं और बहुत ही इत्मीनान से मैं बताने का भी प्रयास कर रहा हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, आगे बढ़ा जाए। अच्छा, एक प्रश्न और बनता है कि काम्टे के अनुसार चिंतन के प्रत्यक्षवादी स्तर की प्रकृति क्या है? वैज्ञानिक है, दार्शनिक है या तार्किक है या प्रैक्टिकली है, यानी प्रयोगात्मक है। तो काम्टे के अनुसार जो प्रत्यक्षवादी स्तर की प्रकृति है वो कैसी है भाई, वो कैसी है? तो वो वैज्ञानिक है, साइंटिफिक है। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे प्रश्न है, स्पेंसर ने, हर्बर्ट स्पेंसर ने समाज के विकास की कितनी अवस्थाओं का उल्लेख किया है? Spencer described how many stages of social evolution. Most important प्रश्न है, ये बात ध्यान रखिएगा। मैंने आपको बताया भी था कि भाई हर्बर्ट स्पेंसर, स्पेंसर का जन्म कब हुआ था? 1820 में हुआ था, 27 अप्रैल को इंग्लैंड के डर्बी नामक स्थान पर इनका जन्म होता है। एक साधारण अध्यापक परिवार में इनका जन्म होता है हर्बर्ट स्पेंसर का, ठीक है। इनके पिताजी का नाम था जॉर्ज स्पेंसर। धार्मिक स्वतंत्रता के साथ तत्कालीन राजनीतिक व्यवस्था में परिवर्तन के पक्षधर वो भी हुआ करते थे, ठीक है। ये सारी चीज़ें ध्यान रखिएगा, चर्चा करेंगे। इनकी पुस्तक जो है बड़ी फेमस है, जैसे एक पुस्तक है द प्रिंसिपल्स ऑफ साइकोलॉजी, मनोविज्ञान के सिद्धांत, अठारह सौ चौवन में प्रकाशित, बड़ी फेमस पुस्तक है। इसके बाद में आप देखते हैं द ओरिजिन ऑफ स्पेस, यानी प्राणियों की उत्पत्ति को लेकर के भी इन्होंने पुस्तक लिखी है। इसके अलावा एक पुस्तक इन्होंने लिखी है योग्यतम का अतिजीवन, यानी कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, ये भी इनकी पुस्तक है। अठारह सौ बासठ ईस्वी में हर्बर्ट स्पेंसर की सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक प्रकाशन में आती है, उसका नाम है फर्स्ट प्रिंसिपल। फर्स्ट प्रिंसिपल पुस्तक कई बार एग्जाम में लगातार पूछी जाती है, तो ये प्रश्न आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, रट लीजिएगा। अठारह सौ बासठ में फर्स्ट प्रिंसिपल पुस्तक का प्रकाशन होता है। फर्स्ट प्रिंसिपल जो पुस्तक है फर्स्ट प्रिंसिपल्स, तो यानी कि जो प्रथम सिद्धांत है, तो इसको लिखा था हर्बर्ट स्पेंसर ने, ठीक है। और अठारह सौ सड़सठ में इनकी एक और पुस्तक प्रकाशित होती है प्रिंसिपल्स ऑफ बायोलॉजी, जीवशास्त्र के सिद्धांत, तो ये भी बड़ी फेमस पुस्तक है, ठीक है। तो इस प्रकार से द स्टडी ऑफ sociology पुस्तक भी लिखी, अठारह सौ तिहत्तर में उसका प्रकाशन हुआ। तो बड़े फेमस हैं ये खास करके, और भी बहुत सारी पुस्तकें इन्होंने लिखी हर्बर्ट स्पेंसर ने। मैं चर्चा कर दूंगा इनके बारे में, जब मैं बताऊंगा तो इनकी समस्त पुस्तकों के बारे में चर्चा कर दूंगा जो जो इंपॉर्टेंट होगी आपकी परीक्षा की दृष्टि से। चलिए, प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है भाई? प्रश्न है स्पेंसर ने समाज के विकास की कितनी अवस्थाओं का उल्लेख किया है? तो उन्होंने कितनी अवस्थाएं बताई भाई? उन्होंने बताई हैं चार अवस्थाएं। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार जब अनेक सरल समाज मिल करके साथ साथ रहते हैं तब ऐसे समाज को हम क्या कहते हैं? According to Spencer when many simple societies live together such collectivity of science societies is called as. मतलब ऐसी सोसाइटी uh, जो कि एक प्रकार से सरल समाज कई सारे मिलकर के एक साथ साथ रहते हैं, तो इस प्रकार के समाज को हम लोग कहते हैं, क्या बोलते हैं उसको हम लोग बोलते हैं संश्लिष्ट समाज, यानी कि कंपाउंड सोसाइटी बोलते हैं, ठीक है।
ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न है, सामाजिक उद्विकास की प्रकृति को स्पष्ट करने के लिए स्पेंसर ने निम्नांकित में से दो समाजों के बीच तुलना की। आ, किन समाजों के बीच तुलना करी थी? यानी in order to explain the nature of social evolution Spencer compared which of the following two societies. सरल और जटिल समाज, या आंतरिक और बाह्य समाज, या ऐच्छिक और बाध्यताकारी समाज, या सैनिक और औद्योगिक समाज। किन दो सामाजिक मतलब किन दो समाजों के बारे में इन्होंने एक प्रकार से तुलना करी थी, बताएं फटाफट से आप बताने का प्रयास करें। बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी के आ रहे हैं, बिल्कुल सरल और जटिल समाज, सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स सोसाइटी की तुलना करी थी। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा, निम्नांकित में से या निम्नांकित कथन में रिक्त स्थान की पूर्ति के लिए कौन सा एक विकल्प सही है? Which one of the following alternatives is correct to fill up the blank space in the following statement. कथन क्या है? सरल समाज की एक विशेषता, एक प्रमुख विशेषता क्या होती है कि इसके सदस्यों में डैश का होना होता है, मतलब किसका होना होता है, यानी one of the basic feature of simple society is dash among its member. ऐच्छिक सहयोग, अनिवार्य सहयोग, श्रम विभाजन या विशेषीकरण। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यानी एक सरल, सरल समाज की एक प्रमुख विशेषता ये होती है कि इसके सदस्यों में क्या होता है, इसके सदस्यों में आपको बता दूं अनिवार्य सहयोग यानी कंपल्सिव कोऑपरेशन होता है, अनिवार्य सहयोग होता है कि भाई सरल समाज एक दूसरे का सहयोग करते हैं, आप सदस्यों में सहयोग की भावना होती है, संघर्ष की नहीं होती है। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। सॉरी, अगला प्रश्न आप देखिएगा, स्पेंसर के अनुसार अति जीवन के लिए अयोग्य व्यक्ति के मतलब अयोग्य व्यक्ति वे होते हैं जो, बताएं, जो अब इसमें अत्यधिक निर्धन होते हैं, राज्य के संरक्षण से वंचित होते हैं, या अपनी विभिन्न दशाओं से अनुकूलन नहीं कर पाते हैं, या नैतिक रूप से कमज़ोर होते हैं। बताएं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? According to Spencer persons unfit for survival are those whose, बताएं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि स्पेंसर के अनुसार अति जीवन के लिए अयोग्य व्यक्ति वे होते हैं जो खास करके अपनी विभिन्न दशाओं से अनुकूलन नहीं कर पाते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या है भाई, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न क्या है, मुख्य रूप से आप देखने का प्रयास करें। हाँ बिल्कुल, प्रश्न है निम्नांकित में से किस एक को सामाजिक उद्विकासवादी विचारक माना जाता है? Out of the following thinker who is regarded as social evolution मतलब एवोल्यूशनिस्ट, बताएं। इमाइल दुर्खीम को, कार्ल मार्क्स को, हर्बर्ट स्पेंसर को, मैक्स वेबर को। तो करेक्ट आंसर इसका आप सभी लोगों को पता भी होगा, इसका करेक्ट आंसर है बिल्कुल Herbert Spencer is right answer. Option number दा में दिया हर्बर्ट स्पेंसर एक सामाजिक उद्विकासवादी विचारक माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से एक बार वीडियो को लाइक और शेयर भी आप लोग करते रहिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
और भी चीज़ों को जानने का प्रयास। अगला प्रश्न क्या है? ये तो हो गया भाई, चलिए काम्ट हो गया, स्पेंसर का वाला भी हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखेंगे ये प्रश्न आपका बचा हुआ, ये वाला प्रश्न क्या है आपका। एक मिनट, थोड़ा कलर चेंज कर लिया जाए फिर बढ़ते हैं। प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सी पुस्तक दुर्खीम के द्वारा नहीं लिखी गई? इमाइल दुर्खीम। इमाइल दुर्खीम की बात की जाए, मैंने आपको बताया था अठारह सौ पंद्रह मतलब अठारह सौ अट्ठावन में इनका जन्म होता है, उन्नीस सौ सत्रह में मृत्यु होती है। और समाजशास्त्र के चिंतन के इतिहास में आप देखेंगे जहां काम्ट और स्पेंसर को समाजशास्त्र के संस्थापक विचारक के रूप में देखा जाता है, वहीं Durkheim, Max Weber, Karl Marx, Pareto ऐसे विचारक हैं जिनका संबंध समाजशास्त्र की शास्त्रीय परंपरा से यानी क्लासिकल ट्रेडिशन से रहा है। आपको बता दूं, फ्रांस के सामाजिक विचारकों में अगस्त काम्ट के बाद इमाइल दुर्खीम को सबसे महत्वपूर्ण समाजशास्त्री माना जाता है। और काम्ट ने अपने विभिन्न विचारों के द्वारा एक विज्ञान के रूप में समाजशास्त्र की कल्पना करी है और दुर्खीम ने उसे व्यवस्थित रूप देने तथा समाजशास्त्र की विषय वस्तु का निर्धारण करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ठीक है, तो इस प्रकार से बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं इमाइल दुर्खीम। ये मतलब कि ये ध्यान रखिएगा बात कि भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। अगस्त काम्ट के बाद में दूसरा नंबर अपने देश में इन्हीं का है, फ्रांस में खास करके। ठीक है, थोड़ा सा मैं पानी पी लूँ, बहुत तबीयत ख़राब है भाई। पेपर चल रहे थे, मैंने रात रात भर पढ़ाई करी है और अभी भी पेपर थोड़ा सा दो तीन दिनों के लिए, चार दिनों के लिए टल गया है, इसीलिए थोड़ा सा रिलीफ मिला तो मैंने आपके लिए कार्य करना प्रारंभ कर दिया है, लेकिन तबीयत बहुत भयंकर ख़राब होगी भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न आपका है, निम्नांकित में से कौन सी पुस्तक दुर्खीम के द्वारा नहीं लिखी गई है? Which of the following book is not written by Durkheim? The rules of sociological method, the suicide, the elementary forms of religion life या the sociology of religion. Correct answer इसका क्या हो जाएगा? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। बताइए, तीन पुस्तकें ऐसी हैं जो कि दुर्खीम के द्वारा लिखी गई हैं, एक पुस्तक इसमें ऐसी है जो कि दुर्खीम के द्वारा नहीं लिखी गई है और उसी पुस्तक के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो उस पुस्तक का क्या नाम है? द sociology of religion. ये पुस्तक इनके द्वारा नहीं लिखी गई है। बाकी पुस्तकें जो है यानी कि the rules of sociological method, the suicide, the elementary forms of religion life, ये तीनों पुस्तकें इमाइल दुर्खीम के द्वारा लिखी गई हैं। अगला प्रश्न आप देखिएगा, समाजशास्त्र के अग्रणी विचारकों में किसे पहला शैक्षणिक समाजशास्त्री माना जाता है? Out of the pioneers thinker of sociology who is regarded as the first educational मतलब सोशोलॉजिस्ट। फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। आ, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, इमाइल दुर्खीम को ही समाजशास्त्र के अग्रणी विचारकों में पहला शैक्षणिक समाजशास्त्री माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। दुर्खीम ने निम्नांकित में किस विषय पर पीएचडी की उपाधि धारण करी थी? तो किस विषय पर पीएचडी की उपाधि धारण करी थी भैया? समाज में श्रम विभाजन पर उन्होंने पीएचडी करी हुई थी। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा, division of labour in society पर उन्होंने पीएचडी की उपाधि धारण करी थी।
अगला प्रश्न है, दुर्खीम ने किस पुस्तक में सामाजिक तथ्यों की विस्तृत विवेचना करी है? तो उन्होंने विस्तृत विवेचना किस पुस्तक में करी है भाई? उन्होंने करी है समाजशास्त्रीय पद्धति के नियम पुस्तक जो है उनके, यानी the rules of sociological method, इसी पुस्तक में सामाजिक तथ्यों के बारे में उन्होंने बताया है। ठीक है, तो in which book Durkheim presented a comprehensive description of social facts, तो वो पुस्तक है the rules of sociological method. Next question आप देखिएगा, दुर्खीम ने सामाजिक तथ्य का अध्ययन किस रूप में करने पर बल दिया? Durkheim emphasized to study social fact in which form? सामूहिक चेतना के रूप में, वस्तुनिष्ठ नियम के रूप में, वैज्ञानिक विधि के रूप में या वस्तु के रूप में। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वस्तु के रूप में, as a thing. Option number the correct answer होगा। दुर्खीम ने सामाजिक तथ्य का अध्ययन वस्तु के रूप में करने पर बल दिया है। ये सब प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, दुर्खीम के अनुसार निम्नांकित में से कौन एक सामाजिक तथ्य की विशेषता नहीं है? Which of the following is not characteristics of social fact according to Durkheim? Correct answer इसका क्या हो जाएगा भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। देखिए, सामाजिक तथ्यों की प्रकृति अमूर्त होती है, किसने कहा ये? ये गलत बात है बिल्कुल। ये, ये देखिए, सामाजिक तथ्यों की प्रकृति जो होती है अमूर्त होती है, और मतलब ये मूर्त होती है, सामाजिक तथ्यों की जो प्रकृति होती है उसको मूर्त आप मान सकते हैं। सामाजिक तथ्य व्यक्ति से बाह्य होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। सामाजिक तथ्य में बाध्यता की विशेषता होती है। सामाजिक तथ्य व्याधिकीय और सामान्य दोनों प्रकार के हो सकते हैं। तो ये तीनों बातें बिल्कुल सही लग रही हैं। और सामाजिक तथ्य की विशेषता जो ऊपर वाली है वो नहीं है, विशेषता नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, दुर्खीम ने अपराध को निम्नांकित में से किस श्रेणी से संबंधित तथ्य माना है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। प्रश्न आपका है, दुर्खीम ने अपराध को निम्नांकित में से किस श्रेणी का तथ्य माना है? Durkheim regarded crime related to which of the following category. कौन सी कैटेगरी में दुर्खीम ने रखा है भाई उसको, अपराध को? वो रखा उन्होंने सामान्य सामाजिक तथ्य में, नॉर्मल सोशल फैक्ट में। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न है इमाइल दुर्खीम ने, अगला प्रश्न क्या है आपका? अगला प्रश्न, इमाइल दुर्खीम ने सामाजिक एकता के सिद्धांत को निम्नांकित में से किस पुस्तक में प्रस्तुत किया है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, उस पुस्तक का नाम है समाज में श्रम विभाजन, the division of labour in society. ये इनकी पुस्तक है। आत्महत्या यानी the suicide भी इन्हीं की पुस्तक है, ठीक है। तो इमाइल दुर्खीम ने सामाजिक एकता के सिद्धांत को जो है समाज में श्रम विभाजन जो पुस्तक लिखी, यानी कि the division of labour in society, इसी पुस्तक में उन्होंने रखा है। ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न क्या है फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे और शेयर भी कर दीजिएगा वीडियो को। और जो हमारे साथ नए बंधु और हमारी बहनें जुड़ रही, सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। प्रश्न है आ, आ, कि परेटो निम्नांकित में से किस देश के निवासी थे? Pareto belong to which of the following countries. तो परेटो कहाँ के निवासी थे भाई? प्लेटो जो थे वो इटली के प्रमुख निवासी थे, मतलब इटली के एक प्रकार से जन्मे थे और इटली के प्रमुख सामाजिक विचारकों में इनका नाम आता है और खास करके उन प्रमुख विद्वानों में इनका नाम आता है जिन्होंने समाजशास्त्रीय चिंतन को व्यवस्थित बनाने तथा उसे एक दिशा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आपको बता दूं, शुरुआत में एक भौतिक विज्ञानी रहते हैं परेटो, उसके बाद में अर्थशास्त्री होते हैं, फिर समाजशास्त्री के रूप में परेटो जो है अपने चिंतन को एक प्रकार से आगे बढ़ाते हैं और चौ-, चहुमुखी प्रतिभा संपन्न व्यक्ति हैं एक प्रकार से परेटो, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, परेटो की बात की जाए तो इटली में जिनेवा आप स्थान जानते होंगे, तो इटली में जिनेवा का एक मतलब जिनेवा का निवासी एक संपन्न परिवार था, उसी में इनका जन्म हुआ था। इनके पिताजी का नाम था मार्केज राफेल परेटो, ठीक है। मैजनी के विचारों से प्रभावित हुआ करते थे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये विल्फ्रेडो परेटो के बारे में कुछ बातें मैंने आपको बताई। आगे चर्चा करेंगे इनके बारे में हम विस्तार से, एक चैप्टर इन पर पूरा फोकस करके मैं रखूँगा। अब प्रश्न आपका क्या है भाई, प्रश्न आप देखिएगा, पहला प्रश्न आपके इसके मतलब ये प्रश्न आपका आ चुका है, परेटो निम्नांकित में से किस देश के निवासी थे? तो आप बताएंगे इटली के निवासी थे। किस देश के? इटली के। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, अगला प्रश्न, समाजशास्त्रीय चिंतन से पहले परेटो निम्नांकित में से किस विषय के प्रोफेसर थे? बताएं किस विषय के प्रोफेसर थे भाई? समाज परेटो जो थे वो सामाजिक चिंतन से पहले किस विषय के प्रोफेसर थे? तो अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर थे। ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, परेटो ने अवशिष्ट चालक तथा भ्रांत तर्क की अवधारणा की विवेचना निम्नांकित में से किस पुस्तक में की है? In which of the following book Pareto describe the concept of residues and derivations, बताएं। तो उनकी कौन सी पुस्तक है भाई? उन, उनकी पुस्तक का नाम है ट्रीटीज ऑन जनरल सोशियोलॉजी, ये इन्हीं की पुस्तक है, बाकी पुस्तकें भी इन्हीं की हैं। The course of political economy, ये भी इन्हीं की पुस्तक है। The socialist system इन्हीं की पुस्तक है। मैनुअल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी भी परेटो की ही पुस्तक है और खास करके ट्रीटीज ऑन जनरल सोशियोलॉजी भी इन्हीं की पुस्तक है। तो प्रश्न आपसे पूछा गया है, अपशिष्ट चालक तथा भ्रांत तर्क की जो अवधारणा है प्लेटो ने, वो किस पुस्तक में उन्होंने दी है? तो उस पुस्तक का नाम है ट्रीटीज ऑन जनरल सोशियोलॉजी, उसी पुस्तक में उन्होंने बताया है। तो ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, परेटो के संदर्भ में अतार्किक क्रियाएं निम्नांकित में से किस श्रेणी से संबंधित है? In in reference to Pareto non logical action are related to which of the following category, बताएं। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? अवशिष्ट श्रेणी, कल्पनात्मक श्रेणी, भावात्मक श्रेणी या इनमें से कोई नहीं, यानी इमोशनल कैटेगरी या इमेजिनरी कैटेगरी या फिर रेजुअल या रेसिड्यूअल कैटेगरी बताएं। तो परेटो के संदर्भ में अतार्किक क्रियाएं जो थी खास करके वो किस श्रेणी से रिलेटेड थी भाई? वो रिलेटेड थी अवशिष्ट श्रेणी से, रेसिड्यूअल कंट्री से, ठीक है। ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्नांकित में से प्रश्न है, निम्नांकित में से तार्किक क्रिया की विशेषताएं विशेषताएं क्या है? कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। Out of the following which are the characteristics या कैरेक्टरिस्टिक्स या characteristic of logical action, select right answer from the code. बताएं। यहाँ पर पहला कोड आपको दिया गया है, यहाँ पर आपको कोड के माध्यम से बताना है। बड़ा ज़बरदस्त प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो मैं आपको बताऊं, देखिए पहला आपको दिया गया तार्किक क्रियाएं वस्तुनिष्ठ होती हैं, तो बिल्कुल तार्किक क्रियाएं जो होती हैं वस्तुनिष्ठ होती ही होती हैं, इसमें कोई दो राय नहीं कि नहीं होती हैं। तार्किक क्रियाएं मतलब होती हैं बिल्कुल, तो ऑप्शन नंबर इसका ये बिल्कुल करेक्ट है, यानी लॉजिकल एक्शन आर ऑब्जेक्टिव बिल्कुल ठीक है। तार्किक क्रिया के लक्ष्यों और साधनों में असंगति होती नहीं, बिल्कुल नहीं, गलत बात है ये। तीसरा है तार्किक क्रिया सभी व्यक्तियों के दृष्टिकोण से यथार्थ होती है, बिल्कुल logical action is real from a point of view of all persons, बिल्कुल सही बात है भाई। तार्किक क्रिया जो होती है सभी व्यक्तियों के दृष्टिकोण से सत्य ही होती है, यथार्थ ही होती है, तो बिल्कुल पहला और तीसरा सही। अगला है आपका तार्किक क्रिया कर्ता के दृष्टिकोण से यथार्थ होती है, नहीं, बिल्कुल गलत बात है। तार्किक क्रिया कर्ता के दृष्टिकोण से यथार्थ होती है, ये गलत बात है, ठीक है। तार्किक क्रिया सभी व्यक्तियों के दृष्टिकोण से यथार्थ होती है, ये बात सही है, ठीक है। तो इसमें आपका पहला सही है और तीसरा सही है। अब कूट में हम देखते हैं पहला और तीसरा किस ऑप्शन में है। देखिए अब यहाँ पर देखिए, आप पहले ऑप्शन में दिया चार, बिल्कुल गलत है। आ, केवल एक, केवल एक तो सही है, लेकिन यहाँ पर तीन भी सही है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। कि एक दो तीन यहाँ पर दिया हुआ है तो ये भी गलत हो जाएगा। एक और तीन बिल्कुल करेक्ट आंसर आपको डी में दिया हुआ है, एक और तीन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। <coughs> आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा की दृष्टि से ध्यान रखिएगा। प्रश्न है निम्नांकित में से किस एक विचारक को साम्यवाद का जनक माना जाता है? Out of the following thinkers who is regarded as the father of communism, बताएं किस विचारक को साम्यवाद का, साम्यवाद का जनक कौन है? बिल्कुल आप सभी को पता होगा, इनमें से ऑप्शन सी में दिया कार्ल मार्क्स करेक्ट आंसर हो जाएगा। कार्ल मार्क्स ही साम्यवाद का जनक है और 1818 में पैदा होता, अठारह सौ तिरासी में मृत्यु होती। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, ऐतिहासिक भौतिकवाद, वर्ग संघर्ष, अलगाव का सिद्धांत, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, सारे सिद्धांत इसी के कार्ल मार्क्स के साम्यवाद का सिद्धांत, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। साम्यवाद का जनक इसको कहा जाता है और आपको बता दूं महान विचारक भी माना जाता है इसको। और साहित्य, एक आपको बता दूं हिंदी साहित्य से लेकर के दुनिया के लगभग अधिकतर साहित्य पर उस समय कार्ल मार्क्स का प्रभाव रहा और आज भी कार्ल मार्क्स को आप लोग पढ़ते हैं, मतलब कार्ल मार्क्स के विचारों से बहुत सारे लोग प्रभावित होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा। जो कम्युनिस्ट पार्टी है खास करके वो इन्हीं के एक प्रकार से विचारों पर चलती है। पाँच मई को इनका जन्म होता है अठारह सौ अठारह में जर्मनी के राइन प्रांत में जन्म होता है। वहीं पर एक ट्रियर नगर है और ट्रियर नगर का एक यहूदी परिवार हुआ करता था, उसी यहूदी परिवार में इनका जन्म होता है। इनके पिताजी एक अच्छे वकील भी थे और जिन्होंने कुछ समय बाद ईसाई धर्म ग्रहण कर लिया था। और किसी समय मार्क्स के जन्म स्थान ट्रियर को प्रिंस आर्क बिशप का केंद्र भी माना जाता था, लेकिन उन्नीसवीं शताब्दी के शुरुआत में आप देखेंगे कि नेपोलियन का अधिकार यहाँ पर हो जाता है और धीरे धीरे वहाँ यहूदियों पर लादी गई नागरिक निर्योगिताओं का प्रभाव कम होने लगता है और इस समय यहूदियों को भी तमाम व्यवसायों को करने की अनुमति मिल जाती है। तो ये एक प्रकार से कार्ल मार्क्स के बारे में कुछ बातें मैंने आपको बताई, ये बात ध्यान रखिएगा। प्रश्न क्या आपसे पूछा गया है? प्रश्न इसमें आपसे पूछा गया भाई, प्रश्न पूछा गया कि निम्नांकित में से किस एक विचारक को साम्यवाद का जनक माना जाता है? तो कार्ल मार्क्स को माना जाता है। अगला प्रश्न है, अब तक के सभी समाजों का इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास रहा है, कथन किसका? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कार्ल मार्क्स आपके सिलेबस में शामिल है तो यह कथन हंड्रेड परसेंट आपकी परीक्षा में पूछा ही जाएगा। The history of all हिथोरे मतलब hitherto existing society is the history of class struggle, who is the statement. तो ये कार्ल मार्क्स का स्टेटमेंट है कि भाई जो अब तक का इतिहास रहा है ये वर्ग संघर्ष का इतिहास रहा है, ये कार्ल मार्क्स कहते हैं। अगला प्रश्न है, मार्क्स के जीवन काल में उतनी मतलब उनकी सबसे पहले प्रकाशित होने वाली पुस्तक का क्या नाम है? The first book of Marx published during his life time is named as. उस पुस्तक का क्या नाम है भाई जो इनकी सबसे पहले प्रकाशित हुई, उस पुस्तक का क्या नाम है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो उस पुस्तक का नाम है the holy family. The holy family इनकी पुस्तक है। इसके अलावा द जर्मन आइडियोलॉजी भी पुस्तक है, the misery of philosophy, the communist manifesto, ये पुस्तक बड़ी फेमस है। द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो ये पुस्तक कार्ल मार्क्स की बड़ी फेमस पुस्तक है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। ओके, तो आप लोग जो है इस पुस्तक को भी ध्यान रखिएगा। ये चारों पुस्तकें कार्ल मार्क्स की ही हैं, लेकिन द होली फैमिली इनकी पहली पुस्तक है। ऑप्शन नंबर इसका बा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा। अगला प्रश्न, मार्क्स ने साम्यवादी विचारधारा और कार्यक्रमों को स्पष्ट करने के लिए जो दस्तावेज तैयार किया उसका क्या नाम था? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। The document prepared by Marx to reveal communist ideology and programs is named as, बताएं तो किस नेम से थी भाई, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे किस नेम से थी। बिल्कुल द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बा, यानी बी ऑप्शन। अगला प्रश्न, यह कथन किसका था कि वास्तविक जगत का निर्माण विचारों से होता है? Whose is the statement the the real world is constituted by the ideas, यानी वास्तविक जगत विचारों, मतलब निर्माण जो होता है वास्तविक जगत का वो विचारों से होता है, ऐसा किसने कहा था? तो ऐसा किसने कहा था आप सभी को पता होगा, किसने कहा था भाई, इसको किसने कहा था? वास्तविक जगत का निर्माण विचारों से होता है, किसने कहा था?
बताने का प्रयास करेंगे सभी लोग। वास्तविक जगत का निर्माण विचारों से होता है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Hegel. Option number B correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, मार्क्स के अनुसार लोगों की चेतना और विचारों के निर्माण का वास्तविक आधार क्या है? बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। बिल्कुल आप सभी लोग ध्यान में जो रख रहे हैं, बिल्कुल भौतिक शक्तियाँ जो मटेरियल फोर्सेस होते हैं वो एक प्रकार से मार्क्स कहते हैं कि लोगों की चेतना और विचारों के निर्माण का वास्तविक आधार जो है भौतिक शक्तियाँ हैं। ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, आप सभी लोग इन प्रश्नों को बड़े ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सामाजिक क्रिया के बारे में कौन सा एक कथन सही है? Which one of the following statement regarding social action is true? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा भाई? प्रश्न बड़ा अच्छा है, बताएं सामाजिक क्रिया के बारे में कौन सा कथन सही है इनमें से। देखें, सभी मानव व्यवहार सामाजिक क्रिया का उदाहरण है, गलत है। सामाजिक क्रिया अर्थपूर्ण होती है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर बा, सोशल एक्शन इज मीनिंगफुल, ये कथन बिल्कुल सही है। बाकी संघर्ष एक सामाजिक क्रिया नहीं है, सामाजिक क्रिया ही है संघर्ष, ये भी गलत हो गया। सामाजिक क्रिया का संबंध सामाजिक चिंतन से है, गलत। तो ये एक प्रकार से जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, सामाजिक क्रिया अर्थपूर्ण होती है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जब कोई व्यक्ति नैतिक मानदंडों के अनुसार व्यवहार करता है तब मैक्स वेबर के अनुसार इसे क्या कहा जाता है? When an individual behaves in according to which moral norms is reference to Weber it is termed as. बताएं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। जब कोई व्यक्ति नैतिक मानदंडों के अनुसार व्यवहार करता है तब वेबर के अनुसार उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम कहते हैं मूल्य आधारित क्रिया, ठीक है, एवोल्यूटिव एक्शन। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, युद्ध के समय दुश्मन से लड़ते हुए अपना बलिदान करना ये किस क्रिया का उदाहरण है? तो ये जो क्रिया है वो होती भावात्मक क्रिया। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मैक्स वेबर के अनुसार समाजशास्त्र की अध्ययन वस्तु क्या है? What is the subject matter of sociology in view of Max Weber? तो मैक्स वेबर के अनुसार समाजशास्त्र की जो अध्ययन वस्तु है वो क्या है भाई? फटाफट से आप बताएंगे। अध्ययन वस्तु है सामाजिक क्रिया। ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट, सोशल एक्शन को एक प्रकार से समाजशास्त्र की अध्ययन वस्तु मानते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न परीक्षा में आएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, मैक्स वेबर ने सत्ता की अवधारणा को समाजशास्त्र की किस शाखा को स्पष्ट करने के लिए प्रस्तुत किया? Weber presented the concept of authority to explain which of the following branch of sociology. बताएं, वेबर ने सत्ता की अवधारणा को स्पष्ट मतलब को समाजशास्त्र की किस शाखा को स्पष्ट करने के लिए प्रस्तुत करते हैं? तो शाखा है सम, राजनीतिक समाजशास्त्र, पॉलिटिकल sociology। ऑप्शन नंबर बा आ करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, मैक्स वेबर के संदर्भ में सत्ता का संबंध किस तरह की शक्ति से होता है? In reference to Weber authority is related to which type of power. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे।
फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। क्या है वेबर के संदर्भ में सत्ता का संबंध किस तरह की शक्ति से होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, यानी कि संस्थात्मक शक्ति, ठीक है, इंस्टीट्यूशनल पावर, ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा, ठीक है। चलें अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्रतीकात्मक अंतरक्रियावाद व्यक्तियों की क्रियाओं और संबंधों की विवेचना निम्नांकित में से किस आधार पर करने करने में करने से संबंधित है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्या पूछा जा रहा है भाई, फटाफट से आप बताइएगा। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, प्रतीकात्मक अंतरक्रियावाद व्यक्तियों की क्रियाओं और संबंधों की विवेचना निम्नांकित में से किस आधार पर करने से संबंधित है, रिलेटेड है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, यानी कि सामाजिक मनोवैज्ञानिक आधार, ठीक है, socio psychological basis, option number इसका बा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, प्रतीकात्मक अंतरक्रियावाद निम्नांकित में से क्या है? What is the symbolic symbolic interaction interactionism out of the following, बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मानव व्यवहार से संबंधित अध्ययन का एक उपागम है, ऑप्शन नंबर इसका सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रतीकात्मक अंतरक्रियावाद निम्नांकित में से क्या है? तो ये मानव व्यवहार से रिलेटेड अध्ययन का एक अप्रोच है, एक तरीका है, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, निम्नांकित में से कौन एक प्रतीकात्मक अंतरक्रिया से रिलेटेड मान्यता नहीं है? तो सबसे पहले यहाँ पर पता करना पड़ेगा कि भाई कौन कौन सी मान्यताएं हैं, ठीक है। सामाजिक अंतरक्रियाएं कुछ विशेष प्रतीकों से रिलेटेड होती हैं, बिल्कुल होती हैं, ऑप्शन नंबर आ ठीक है। सामाजिक अंतरक्रियाओं में परिस्थिति के अनुसार परिवर्तन होता है, बिल्कुल ठीक, परिस्थिति के अनुसार परिवर्तन होता है। समाज का निर्माण सामाजिक अंतरक्रियाओं के द्वारा होता है, बिल्कुल ये भी बात सही है। अगला प्रश्न दिया हुआ है, मतलब अगला दिया हुआ है ऑप्शन कि सामाजिक संरचना की प्रकृति स्थिर और अपरिवर्तनशील होती, गलत बात है, ठीक है, परिवर्तनशील होती है और स्थिर बिल्कुल भी नहीं होती है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि प्रतीकात्मक अंतरक्रिया से संबंधित मान्यता नहीं है, तो यही मान्यता नहीं है। सामाजिक कौन सी सामाजिक संरचना प्रकृति स्थिर और अपरिवर्तनशील होती है, ये गलत बात है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, अध्ययन के एक उपागम के रूप में प्रतीकात्मक अंतरक्रियावाद की नींव रखने वाले विचार मतलब विचारक का क्या नाम है? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो उस विचारक का क्या नाम है भाई, आप सभी लोग जानते भी होंगे, हर्बर्ट मीड का नाम आप लोगों ने सुना है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर बा में दिए हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर बा इज राइट आंसर, ठीक है। प्रश्न क्या है, अध्ययन के एक उपागम के रूप में, अध्ययन के एक उपागम के रूप में प्रतीकात्मक अंतरक्रियावाद की नींव रखने वाले विचारक का क्या नाम है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
बिल्कुल ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, समाजशास्त्री विवेचन में प्रतीकात्मक अंतरक्रियावाद को निम्नांकित में से किस श्रेणी का संबंध, मतलब किस श्रेणी का सिद्धांत माना जाता है? बताएं। बृहद सिद्धांत, मध्य अभिसीमा सिद्धांत या सूक्ष्म सिद्धांत या सीमांत सिद्धांत। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सूक्ष्म सिद्धांत, माइक्रो थियरी, ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। समाजशास्त्री विवेचन में प्रतीकात्मक अंतरक्रिया को सूक्ष्म सिद्धांत एक प्रकार से इसी श्रेणी का सिद्धांत माना जाता है, सूक्ष्म सिद्धांत। अगला प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न है मीड ने निम्नांकित में से अपनी किस पुस्तक में प्रतीकात्मक अंतरक्रिया की विवेचना करी है? तो उन्होंने कौन सी पुस्तक में करी है? तो कौन सी पुस्तक है भाई उनकी? देखिए चारों पुस्तकें जो लिखी हुई हैं उन्हीं की पुस्तक है। The philosophy of the of the act ये भी पुस्तक उन्हीं की है मीड की। The philosophy of the present ये भी उन्हीं की है। माइंड सेल्फ एंड सोसाइटी ये भी उन्हीं की है। Movements of thought in nineteenth century ये भी उन्हीं की पुस्तक है। तो इनमें से जो पुस्तक है आपकी, प्रश्न क्या पूछा गया है? प्रश्न आपसे पूछा गया है मीड ने आ, किस पुस्तक में मतलब अपनी किस पुस्तक में प्रतीकात्मक अंतरक्रिया की विवेचना करी है? तो उन्होंने जिस पुस्तक में करी है उसका नाम है mind self and society, option number सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, मीड के अनुसार मुझे का विकास किसके माध्यम से होता है? According to Mead the development of me occurs through which which channel, बताएं। तो मीड के अनुसार मुझे का विकास किसके माध्यम से होता है? किसके माध्यम से होता है भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो समाज की प्रत्याशाओं के माध्यम से, ठीक है। एक्स एक्सपेक्टेशन ऑफ सोसाइटी, एक्स मतलब expectation of society, option number इसका आ करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, टालकट पार्सन्स से रिलेटेड है। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि भाई पार्सन्स जो थे, प्रश्न क्या है? टालकट पार्सन्स से रिलेटेड है। प्रश्न है पार्सन्स के संदर्भ में एक उपसमूह के सदस्यों की भूमिकाओं को निर्धारित करने वाला मुख्य आधार है। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। टालकट पार्सन्स का जन्म 1902 में हुआ था, उन्नीस सौ नवासी मतलब उन्यासी में मृत्यु हो जाती है इनकी, ठीक है। अमेरिका में इनका जन्म होता है, बात ध्यान रखिएगा। बीसवीं शताब्दी के प्रमुख समाजशास्त्रियों में इनका नाम गिना था टालकट पार्सन्स का, और बहुत सामाजिक क्रिया में एक प्रकार से सामाजिक व्यवस्था में इन्होंने बहुत ज़बरदस्त विचार दिए अपने। इनकी पुस्तक है एक द प्रोटेस्टेंट एथिक एवं द स्पिरिट ऑफ कैपिटलिज्म, ये पुस्तकें इन्हीं की हैं। इसके अलावा the theory of social and economic organisation, ये भी पुस्तक इनकी है। इसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें, कई पुस्तकें इनकी जो है आई, जो है जो बड़ी फेमस पुस्तकें हैं, ठीक है। चर्चा करेंगे। इकोनॉमी एंड सोसाइटी भी पुस्तक लिखी इन्होंने, ठीक है।
तो प्रश्न क्या है, पार्सन्स के संदर्भ में एक उपसमूह के सदस्यों की भूमिकाओं का निर्धारित करने वाला मुख्य आधार है। तो मुख्य आधार क्या है भाई? सामाजिक संबंध, सामाजिक व्यवस्था, सामाजिक क्रिया, सामाजिक प्रतिमान। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सामाजिक प्रतिमान, सोशल नॉर्म्स। ऑप्शन नंबर इसका द करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, पार्सन्स के अनुसार सामाजिक व्यवस्था के लिए प्रकार्यात्मक पूर्व आवश्यकताओं का निम्नांकित में से कौन सा सेट सही है? कौन सा सेट सही है इनमें से देखें तो इसमें से जो सेट सही है आपका वही पहचानना। देखिए अनुकूलन, लक्ष्य प्राप्ति, एकीकरण, समायोजन गलत हो गया, समायोजन, अनुकूलन, तनाव, समाप्ति, एकीकरण गलत हो गया। सबसे पहले अनुकूलन, फिर लक्ष्य प्राप्ति, फिर एकीकरण, फिर तनाव की समाप्ति। ये करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा इसका, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो सा ऑप्शन इज राइट आंसर इसका, अनुकूलन, लक्ष्य प्राप्ति, एकीकरण और तनाव समाप्ति, ठीक है, सा ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पार्सन्स के अनुसार सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए निम्नांकित में से कौन से प्रकार आवश्यक हैं? कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो अंग्रेजी में वही चीज़ लिखी हुई है, ठीक है, तो आप लोग देखें। अब कूट यहाँ पर थोड़ा सा प्रश्न थोड़ा जटिल है, कठिन है, तो आप थोड़ा समझने का प्रयास करिएगा। प्रश्न है आपका, प्रश्न क्या है भाई? प्रश्न आपका है, प्रश्न आपका कि पार्सन्स के अनुसार सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए निम्नांकित में से कौन से प्रकार आवश्यक हैं? अब यहाँ पर प्रकार दिए गए हैं, ये आठ प्रकार दिए गए हैं। अब इन्हीं आठों में से आपको छांटना है कौन कौन से प्रकार सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। देखिए अनुकूलन बिल्कुल आवश्यक बात है, अनुकूलन ठीक है, ये बात तो ठीक है, अनुकूलन भी होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा सामाजिक क्रिया क्या होनी चाहिए? सामाजिक क्रिया होनी चाहिए क्या है, बताएं फटाफट से। तो चलिए, सामाजिक क्रिया नहीं होनी चाहिए, मतलब सामाजिक क्रिया सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने में उतनी अधिक भूमिका नहीं निभाती है। तो आपका पहला बिल्कुल सही है, दूसरा नहीं सही है, दूसरा गलत है। जिस जिसमें दूसरा है वो तो पहले आपका करेक्ट गलत हो गया। देखिए दूसरा आपका गलत क्या हो गया, ये जिसमें दूसरा ये नहीं होगा और इसमें दूसरा ये नहीं होगा। अब बचा आपका ये द ऑप्शन और सा ऑप्शन। अब आप देखो अगला आपका है तीसरा, देखिए आपका क्या है, एकीकरण। तो बिल्कुल एकीकरण आपने ऊपर देखा, एकीकरण भी है आपका सामाजिक व्यवस्था को पार्सन्स ने जो बताया सामाजिक व्यवस्था को लेकर के, उन्होंने एक प्रकार से अनुकूलन बताया, एकीकरण बताया। अभी ऊपर मैंने आपको चर्चा करी थी अनुकूल क्या बताया था हमने, अनुकूलन, एकीकरण, हमने बताया था अनुकूलन, लक्ष्य प्राप्ति, फिर एकीकरण, फिर तनाव की समाप्ति। तो अनुकूलन हो गया आपका, एकीकरण हो गया। लक्ष्य प्राप्ति कहाँ पर है, ये है लक्ष्य प्राप्ति, तो ये भी हमारे में शामिल है, यानी पांचवा हो गया, तो पाँच भी शामिल है, ठीक है। और अब देखिए इसमें तीन शामिल ही नहीं है, इसमें देखिए द ऑप्शन में तीन नहीं है, ठीक है, तीन वाला ऑप्शन, तो ये भी गलत हो गया आपका। तो ये एक दो पता है तो आप वैसे ही एक कूट वाला कर देंगे कि ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर है, ठीक है। और पांचवा आपका जो उसमें पाँच नंबर पर है कौन सा है, पाँच नंबर देखिए चार नंबर पर और कौन सा आपका, देखिए प्रतिमान अनुरक्षण है क्या, प्रतिमान अनुरक्षण या जिसको समायोजन आप कहते हैं, बिल्कुल प्रतिमान अनुरक्षण, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो ये चार ऑप्शन भी रख सकते हो, चौथा भी ऑप्शन नंबर सा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो ऐसे प्रश्न आएंगे तो आप आसानी से कर पाएँ, इसीलिए हमने सोचा ये प्रश्न भी रखा जाए। अगला प्रश्न, सामाजिक व्यवस्था के अनुरक्षण से संबंधित पार्सन्स ने विभिन्न लक्ष्यों और माध्यमों का जो मॉडल प्रस्तुत किया उसे कहा जाता है, बताएं उसको क्या कहा जाता है? अजी मतलब अर्जित मतलब अर्ज, अजिल मॉडल, एजिल मॉडल या फिर लक्ष्य सेट मॉडल, व्यवस्था अनुरक्षण मॉडल या फिर लीगल मॉडल। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो सामाजिक व्यवस्था के अनुरक्षण से संबंधित पार्सन्स ने विभिन्न लक्ष्यों और माध्यमों का जो मॉडल प्रस्तुत किया है उस मॉडल को हम लोग जो है एजिल मॉडल कहते हैं। कौन सा model? Agile model. Option number इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, पार्सन्स के संदर्भ में सामाजिक व्यवस्था का निर्माण करने वाला आधारभूत तत्व क्या है? फटाफट से आप बताएंगे तो आधारभूत तत्व क्या है भाई? पार्सन्स के संदर्भ में सामाजिक व्यवस्था का निर्माण करने वाले आधारभूत तत्व, यानी in reference to Parsons what is the basic element constituting social system, तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा uh, भूमिका, रोल। ऑप्शन नंबर बा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, टालकट पार्सन्स द्वारा प्रस्तुत सामाजिक व्यवस्था के सिद्धांत में निम्नांकित में से कौन सा या कौन एक संरचनात्मक उप व्यवस्था का उदाहरण है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नातेदारी व्यवस्था यानी किनशिप सिस्टम जो है वो सामाजिक व्यवस्था के सिद्धांत में एक प्रकार से एक संरचनात्मक उप व्यवस्था का एक उदाहरण है, नातेदारी व्यवस्था, रिश्तेदारी व्यवस्था, जिसको आप किनशिप कहते हैं अंग्रेजी में। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। देखिए, बस आपकी लास्ट क्लास, मतलब ये एक प्रकार से लास्ट स्लाइड है, ज़्यादा देर आपकी क्लास और नहीं होने वाली है, बस खत्म होने वाली। प्रश्न है मर्टन, आर के मर्टन को लेकर के है। आर के मर्टन का जन्म हुआ था 1910 में, आपको पता होगा, उन्नीस दो हज़ार तीन में मृत्यु हुई थी। प्रकार्यवाद का सिद्धांत उन्हीं का है, ठीक है। सोशियोलॉजी ऑफ साइंस पुस्तक भी मैंने विज्ञान के समाजशास्त्र पुस्तक भी लिखी इन्होंने, ज्ञात के समाजशास्त्र पुस्तक लिखी है। नहीं, एक व्यक्ति थे कार्ल मानहीम, उनकी एक पुस्तक है, आ, उनकी एक पुस्तक थी कार्ल मानहीम की ज्ञान के समाजशास्त्र, उसका इन्होंने आलोचनात्मक मूल्यांकन किया और आ, उन्होंने क्या किया, विज्ञान के समाजशास्त्र नाम से एक प्रकार से उसकी आलोचना करके उन्होंने पुस्तक प्रकाशित करवाई। किसने? रॉबर्ट के मर्टन ने, जो मानहीम है ये भी समाजशास्त्री हैं, ठीक है। यानी सो, सोशल सोशोलॉजी टुडे पुस्तक भी इन्हीं की, मतलब ये वर्तमान समाज समाजशास्त्र, ये उन्नीस सौ उनसठ में मर्टन के द्वारा एक पुस्तक है, इन्होंने संपादन किया था वर्तमान समाजशास्त्र पुस्तक का, बड़ी फेमस पुस्तक है, परीक्षा में आपसे पूछा आता रहा है। इसके अलावा इनकी और पुस्तकें जैसे कि समूह आग्रह एक पुस्तक इनकी है, ठीक है। इसके अलावा इनकी पुस्तक है the social मतलब social social theory and social structure, इनकी एक पुस्तक है, उन्नीस सौ उनचास में प्रकाशित होती है, ठीक है। और भी कई सारी पुस्तकें। प्रश्न आपसे जब पूछा गया उसके बारे में चर्चा करते हैं। प्रश्न आपसे पूछा गया है, निम्नांकित मतलब प्रश्न क्या पूछा गया है, प्रश्न आपसे पूछा गया है मर्टन ने, प्रश्न क्या है, मर्टन ने अभिसीमा सिद्धांत की विवेचना को निम्नांकित में से किस पुस्तक में प्रस्तुत करा है भाई? तो किस पुस्तक में उन्होंने प्रस्तुत किया है, फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो social theory and social structure पुस्तक जो है इनकी, इस पुस्तक में मर्टन ने अभिसीमा सिद्धांत की विवेचना करी है। सोशलॉजी टुडे भी इन्हीं की पुस्तक है, साइंस टेक्नोलॉजी एंड सोसाइटी भी इन्हीं की पुस्तक है, और का, का, जो है कंटिन कंटिन्यूटीज़ इन सोशल रिसर्च ये भी इनकी पुस्तक है। तो ये तीन पुस्त-, चार पुस्तकें जो आपके समक्ष दिखी हुई हैं ऑप्शन में, ये पुस्तकें ये किसकी हैं, आर के मर्टन के। तो इन पुस्तकों को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, कॉपी पे ले लेके बैठिए जब क्लास लीजिए, और जो इंपॉर्टेंट बातें बीच में मैं बताता रहता हूँ उनको आप नोट डाउन करते हुए चलेंगे तो आपका नोट्स भी बनता हुआ चलेगा। ठीक है, नोट्स आपको प्रोवाइड करवा देंगे वो मैटर नहीं है, लेकिन नोट्स आपका जो अच्छा माना जाता है वो अच्छा नोट्स वही माना जाता है जो आप लोग खुद बनाते हैं। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सा, यानी कि social theory and social structure, option number सा करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न है मध्य सीमा सिद्धांत का संबंध निम्नांकित में से किस एक दशा से है? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। तो वो है अनुभव सिद्ध समानताएं, ऑप्शन नंबर इसका द करेक्ट आंसर हो जाएगा। मध्य सीमा सिद्धांत का संबंध जो है वो अनुभव सिद्ध समानताओं वाली दशा से है, खास करके option number the correct answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नांकित में से कौन सा एक सिद्धांत मध्य सीमा सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो मध्य सीमा सिद्धांत संबंधित जो सिद्धांत है वो सामाजिक व्यवस्था का सिद्धांत नहीं है, बल्कि तुलनात्मक अभावबोध का सिद्धांत है, संदर्भ समूह सिद्धांत है और भूमिका समूह का सिद्धांत है। ये सारे के सारे सिद्धांत जो तीन सिद्धांत हैं ये एक ये मध्य सीमा के सिद्धांत से संबंधित है। ठीक है, अगला प्रश्न आप देखिएगा, निम्नांकित में से कौन सी एक विशेषता मध्य सीमा सिद्धांत का प्रतिनिधित्व नहीं करती है? तो मध्य सीमा सिद्धांत का प्रतिनिधित्व कौन सी एक प्रकार से विशेषता नहीं करती है? तो विशेषता कौन सी भाई? मध्य सीमा सिद्धांत का आधार बहुत व्यापक होता है, ये एक प्रकार से इसका प्रतिनिधित्व नहीं करती। बाकी मध्य सीमा सिद्धांत में कुछ सीमित परिकल्पनाओं का समावेश होता है, बिल्कुल ठीक बात है। मध्य सीमा सिद्धांत का संबंध अनुभव सिद्ध ज्ञान से, बिल्कुल ठीक बात है। मध्य सीमा सिद्धांत बृहत और सूक्ष्म सिद्धांतों के बीच स्थित होते हैं, यानी मध्य स्थित होते हैं, ये भी ठीक बात है। तो ये तीन चीज़ें ठीक है। आपका जो ऑप्शन नंबर सा में दिया है कि मध्य सीमा सिद्धांत का आधार बहुत व्यापक होता है, आधार बहुत व्यापक नहीं होता है, सीमित होता है, सीमित परिकल्पनाओं का समावेश होता है इसमें, किसमें? मध्य सीमा सिद्धांत में। अगला प्रश्न है, जो सिद्धांत सीमित उल, उल, उल मतलब उपकल्पनाओं के आधार पर आनुभाविक विश्लेषण को अधिक महत्व देते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। तो उनको क्या कहेंगे भाई? उनको हम लोग क्या कहेंगे? फटाफट से आप लोग बताने का प्रयास करेंगे। बृहद सिद्धांत कहेंगे, सूक्ष्म सिद्धांत कहेंगे, या मध्य सीमा सिद्धांत कहेंगे, या अनुभव मतलब अनुभाविक सिद्धांत कहेंगे। तो जो सिद्धांत सीमित उपकल्पनाओं के आधार पर आनुभाविक विश्लेषण को अधिक महत्व देते हैं उस सिद्धांत को हम लोग क्या कहेंगे? उस सिद्धांत को हम लोग कहेंगे मध्य सीमा का सिद्धांत, जो आपको पढ़ना है। ठीक है, मिडिल रेंज थियरी बहुत ही इंपॉर्टेंट एक प्रकार से सिद्धांत है, इसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे। तो इस प्रकार से आपने मॉडल पेपर देखा जिसमें सौ से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में हमने चर्चा करी।
ठीक है, जिसमें हमने बहुत सारे समाजशास्त्रियों से बनने वाले ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के बारे में आपको बताया, जैसे कि उसमें मैंने आपको नाम भी बताया था सभी लोगों का, Auguste Comte, Herbert Spencer, Emile Durkheim, Talcott Parsons, Robert K Merton, Vilfredo Pareto, Karl Marx, Max Weber, George Herbert Mead, ठीक है। तो इन सभी लोगों से रिलेटेड प्रश्न और इसके अलावा हमने समाजशास्त्र के उद्भव विकास और फ्रांस की क्रांति, औद्योगिक क्रांति, इन सभी क्रांतियों से बनने वाले प्रश्नों पर भी चर्चा करी है। बाकी और मैं दो मॉडल पेपर और आपको दे दूंगा, तो आप सभी लोग मॉडल पेपर को देखते रहिएगा। धन्यवाद, फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। तो ये मॉडल पेपर है sociology का, इसी प्रकार से sociology ये हो गई और इसी प्रकार से जियोग्राफी का मैं जल्द ही दूंगा, हिंदी साहित्य का दूंगा, ठीक है। अब इसमें देखिए ba 5th semester में आपको बता दूं, ba 5th semester यानी थर्ड ईयर 5th semester, तो 5th semester में एक सब्जेक्ट यानी sociology या जियोग्राफी या किसी भी सब्जेक्ट के एक सब्जेक्ट के दो पेपर होने वाले हैं। तो ये देखिए Paper-1 का मॉडल पेपर मैंने चर्चा करा है, ठीक है। Paper-1 मतलब कि क्लासिकल सोशियोलॉजिकल थॉट, और जो दूसरा पेपर है वो पेपर वहाँ यहाँ पर मैं लिख दूंगा पेपर 2, ठीक है। तो Paper-1 और पेपर 2 दोनों का मॉडल पेपर मैं दूंगा, आप लोग ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। तो Paper-1 और पेपर 2 में कंफ्यूज मत होइएगा, क्लियर। Paper-1 और पेपर 2 मैं लिख दूंगा, आप लोग पढ़ते रहिए। Paper-1 जैसे यहाँ पर लिखा है तो ये Paper-1 का मॉडल पेपर है, यहीं पर पेपर 2 भी लिखा रहेगा आपको, ठीक है, थंबनेल में ही, तो आप उसको जान लीजिएगा। धन्यवाद, चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़, बहुत बहुत धन्यवाद।